Hello Jharkhand, welcome to Learners Garage Education. आज संडे टेस्ट नंबर हम लोग सिक्स करने वाले हैं। टॉपिक रहेगा जनरल स्टडीज का पोर्शन, पेपर थ्री में आपको फायदा पहुंचाएगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में देखने को मिलेगा वीडियो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जो आपका संडे टेस्ट होता है उसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होता है, चाहे वह जेएसएससी हो या जेपीएससी, सबका कंपाइलेशन आपको देखने को मिलता है। मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। प्रीवियस ईयर आप लोग जरूर पढ़ा कीजिए, फायदा बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक गुजारिश है आपसे, अगर मान लेते हैं कि टोटल ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, अब मान लेते हैं कि आपका ट्वेंटी मार्क्स आया, तो ज़रूर देखा कीजिए जितना मार्क्स आएगा, ओके ध्यान से देखिएगा, और जितना मार्क्स आएगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो ओके, अगर जीरो भी आता है तो जीरो जरूर लिखिए कि जीरो मार्क्स आया है। जैसे तो जीरो मुझे आशा नहीं है कि आप लोग का जीरो मार्क्स आएगा, तो अगर जीरो भी आता है तो इसको ट्वेंटी करने की कोशिश किया कीजिएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं क्या क्या आज क्वेश्चन है। बाकी फर्स्ट टाइम आते हैं तो जुड़ जाइएगा, इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर आप लोग को मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। क्विज वगैरह भी चलाते रहता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको देख लीजिएगा, Where is National Centre for Disaster Management located. बोला जा रहा है कि जो नेशनल सेंटर है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन केंद्र, वह कहाँ पे स्थित है? नागपुर में, न्यू दिल्ली में, हैदराबाद में या फिर पुणे में। तो जो National Centre for Disaster Management देखने को मिलेगा वो आपको देखने को मिलता है न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में National Centre for Disaster Management है, तो इसको याद रखिएगा। यहाँ पे एनडी जो यहाँ से देखने को मिलता है, एनडीएमए वगैरह बहुत सारा चीज़ होता है, अभी चर्चा करूंगा। National Disaster Management Authority, National Disaster Management Authority वगैरह, या इंडिया में जो है सब लोग देखने को मिलेगा, एक एक्ट है उसके आधार पर बनाया गया था दो हज़ार पाँच में ना, जो एनडीएमए का एक्ट है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है, ठीक है, तो उस पर एक अथॉरिटी बनाया गया है दो हज़ार पाँच का है। तब दो हज़ार चार में सुनामी आया था ना आपको गुजरात वाले रीजन में, तो उस समय जो है सबको देखने को मिलेगा कि इसको बनाया गया था एनडीएमए वगैरह, तो इसको देख लीजिएगा आप लोग। और एक क्वेश्चन ऐसे इंपॉर्टेंट बनता है एनडीएमए के बारे में कि जो एनडीएमए का अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, कौन होते हैं? तो नेशनल जो नेशनल लेवल पर होता है वो चेयरमैन आपका प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं ना, तो याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ से इसका एक देखिएगा सेक्शन फिफ्टीन है, जो एनडीएमए का जो सेक्शन फिफ्टीन है वो आपको बताता है कि जो हर एक स्टेट में भी एक जो होता है एसडीएमए होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक एसडीएमए होना चाहिए, स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी होना चाहिए, क्योंकि आपदा तो किसी को कह के नहीं आएगा कि हम यहाँ आ रहे हैं वहाँ आ रहे हैं, तो स्टेट में कोई आ जाता है तो वहाँ पे भी प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए पूरा से, ओके, कि अगर कोई आपदा आता है तो उससे हमको हैंडल कर लेना है। तो उस तरह से स्टेट में आपको स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी देखने को मिलता है। सेक्शन फिफ्टीन जो है से बात करता है एनडीएमए का कि स्टेट में होना चाहिए। बाकी स्टेट में अगर एसडीएमए है तो उसका चेयरमैन कौन होगा? तो उसका चेयरमैन जैसा वहाँ पीएम है तो यहाँ पे सीएम हो जाते हैं। तो बहुत सुपर इंपोर्टेंट है, जो चीफ मिनिस्टर ऑफ जो होते हैं किसी स्टेट का, वह स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी होता है उसके जो है से वहाँ पे चेयरमैन होते हैं किसी स्टेट में। बाकी अगर डिस्ट्रिक्ट में बात कीजिएगा, अगर कोई डिस्ट्रिक्ट है तो वहाँ पे जो डीएम होते हैं, डिस्ट्रिक्ट जो मजिस्ट्रेट होते हैं, वो उसके आप लोग को चेयरमैन देखने को मिलते हैं। और उसके बाद एक और होता है, जैसे कि जो जिला आपदा प्रबंधन है, ओके, तो उसका अगर मान लेते हैं कि मतलब पदेन सह अध्यक्ष आपको बताना है, यानी कि अगर को चेयरपर्सन अगर बताना है आपको सह अध्यक्ष यानी कि उप कौन है, तो वहाँ पे जो जिला परिषद का जो चेयरपर्सन होते हैं ना, वह जो है से जिला में आपदा प्रबंधन का जो है से उप अध्यक्ष होते हैं, इस तरह से कह सकते हैं। तो सारा चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। आंसर आपका न्यू दिल्ली हो गया, एनडीए में 2005 में बनाया गया था। ओके, इसको याद रखिएगा 2004 के सुनामी के बाद। ओके, इस तरह से होता है। एसडीएम में चेयरमैन वगैरह साथ देख लीजिएगा, सीएम होते हैं और यहाँ पे पीएम होते हैं एनडीएमए का। ओके, तो इसको याद रखिएगा। बाकी सर यहाँ पे ऑप्शन जो दिए हैं ना उसको मैं चाहता हूँ कि कुछ बता दूँ आपके लिए, एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद होगा। जैसे देखा जाए यहाँ से देखिए जो नागपुर है, नागपुर को आप लोग क्या बोलते हैं, नागपुर को आप लोग ऑरेंज सिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नागपुर को ऑरेंज सिटी बोलते हैं। ओके, और टाइगर कैपिटल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है ऐसे वगैरह, अगर देखिएगा नागपुर वगैरह को तो इसको देखिएगा। नागपुर में एक इंपॉर्टेंट प्लेस है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, नीरी। क्या है? नागपुर में नीरी जो है से आपका है। नीरी क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है national environmental engineering research institute. क्या बात किया? नेशनल ओके इन्वायरमेंटल, उसके बाद इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट। यह पूछता है कि नीरी कहाँ पे है, तो नीरी आपका नागपुर में है, तो इसको याद रख सकते हैं। हैदराबाद में आपको देखने को मिलेगा नेशनल जो सेंटर फॉर रिमोट सेंसिंग ना, नेशनल रिमोट सेंसिंग जो है से वहाँ पे देखने को मिलेगा आपको हैदराबाद में, तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं। और पुणे में तो बहुत सारा चीज़ आपको बताया था, पुणे में तो आप लोग को रट गया होगा, आप तक कितना बता चुका हूँ। जो national chemical laboratory national chemical laboratory है वो आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, पुणे में है। वो सीडेक पुणे में देखने को मिलता है, CDAC centre for development of advance computing वगैरह। और उसके बाद पुणे में क्या देखने को मिलता है, इंडियन एज एड्स रिसर्च इंस्टीट्यूट भी देखने को मिलता है। तो इसको याद रखिएगा, पुणे एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है महाराष्ट्र में ना। पुणे और नागपुर तो महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, हैदराबाद आपको आपको तेलंगाना कैपिटल देखने को मिलता है, और न्यू दिल्ली तो आपको पता होगा एक अलग से यूटी है। इस क्वेश्चन के आंसर आपका न्यू दिल्ली हो गया, ठीक है। तो national centre for disaster management आपका न्यू दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आता है India first arm nuclear submarine. तो बोला जाता है कि इंडिया का जो फर्स्ट जो आर्म न्यूक्लियर सबमरीन था, सबमरीन समझ में आता है ना, पनडुब्बी वगैरह होता है, तो जो फर्स्ट न्यूक्लियर कैपेबल है वो उसको क्या नाम है, I N S Tihayu, I N S Viraat, I N S Arihant या I N S Astradhatri, क्या होना चाहिए? तो देखिए जो I N S Arihant देखने को मिलता है फर्स्ट जो है से आपका देखने को मिलता है, जो I N S Arihant है वह जो है से आपको देखने को मिलेगा फर्स्ट टाइम जो है से I N S Arihant, यही जो है से आपका फर्स्ट जो है से आर्म न्यूक्लियर सबमरीन है। यहाँ से मतलब न्यूक्लियर कैपेबल है, न्यूक्लियर कैपेबल जो है से एक सबमरीन है। सबमरीन मतलब पनडुब्बी जो पानी के अंदर रहता है, आप लोगों को पता होगा पनडुब्बी। यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ से कुछ देख लीजिएगा कि इंडिया ओनली सिक्स कंट्री है ना, जो यहाँ पे जो न्यूक्लियर कैपेबल जो सबमरीन जिसके पास है वह इंडिया छठा देश बना है। जो कौन कौन है, जैसे किसके किसके पास है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पास आप लोगों को देखने को मिलेगा ऐसा सबमरीन है, रसिया के पास है, फ्रांस के पास है, यूके के पास है जिसको इंग्लैंड के नाम से जानते हैं, और चाइना के पास है ना। यूके में टोटल चार कंट्री जाते हैं, पता है ना कौन कौन आपका यूके में ना, जो आप लोग देखते हैं।
आयरलैंड हो गया, ओके, इंग्लैंड हो गया, मतलब नॉर्दर्न आयरलैंड होता है ना, नॉर्दर्न आयरलैंड हो गया, इंग्लैंड हो गया, वेल्स हो गया, स्कॉटलैंड हो गया, ठीक है। तो इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड यही मिला के आपको ग्रेट ब्रिटेन बनता है। और जब सबको मिला दीजिएगा तो नॉर्दर्न आयरलैंड मिला दिया जाए तब जाके यहाँ से बन जाएगा आपका यूके ना। तो ये सारा कॉन्सेप्ट वगैरह होता है, आपको आइडिया होगा। तो यूके भी है से उसके पास न्यूक्लियर सबमरीन है। तो इंडिया में जो फर्स्ट था वह कौन था, आईएनएस जो था से अरिहंत है। तो इसको याद रखिएगा, nuclear, nuclear capable submarine India का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What is the name of the world's first private flight plane plan to go to the moon. बोला जा रहा है कि चंद्रमा पर जाने के लिए जो पहली प्राइवेट जो योजना था, प्राइवेट योजना, फ्लाइट योजना, उसका नाम क्या था? मून एक्सप्रेस, मून फ्लाइट, चंद्रयान या फिर मून मेल। देखिए जो था आपका वो था मून एक्सप्रेस ना, क्या था? मून एक्सप्रेस योजना था, 2010 में इसको लॉन्च किया गया था। तो मून पर जाने के लिए फ्लाइट योजना था, इसको याद रख सकते हैं। ओके, चंद्रयान वन तो और टू तो इंडिया का है ना, इसको देख लीजिएगा आप लोग। ओके चलिए, मून जो है से आपका एकमात्र सैटेलाइट है, इन जो, जो अर्थ का एकमात्र सैटेलाइट मून ही है ना, अर्थ का एकमात्र सैटेलाइट मून होता है। इसको थोड़ा सा याद देखिएगा, मून। ओके चलिए, ये क्वेश्चन आता है कि जो मून होता है आपको देखे होंगे, तो जो आप लोग का टाइड होता है, देखिए समुद्र में टाइड्स, ज्वार भाटा जिसको आप हिंदी में बोलते हैं, तो मून और अर्थ के बीच जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है ना, उसी के चलते जो है से लगता है, उसी चलते टाइड्स वगैरह आता है, ठीक है। और मून पे किसी वस्तु का जो है से भार जो है सो वन बाई सिक्स हो जाता है, आपको तो मालूम होगा। क्वेश्चन देखिए साइंस में ऐसे फंसा सकता है आपको ना, वन बाई सिक्स वगैरह है। ओके चलिए, बाकी सब चंद्रयान जितने भी रॉकेट वगैरह देखेंगे, इसरो वगैरह लॉन्च वगैरह करता है आपका ISRO, Indian Space Research Organisation. Okay, formed on, आप लोग को देखिएगा यह संस्था जो फॉर्म किया गया था 15 अगस्त 1969 को फॉर्म किया गया था। एस सोमनाथ अब इसके प्रेजेंट चेयरमैन देखने को मिलेंगे। ओके, यही है आपका अर्थ, ये मून इसका चारों ओर चक्कर लगाती हैं, ये देख लीजिएगा। 27.3 दिन में जो है लगभग घूम जाती है एक बार अर्थ के चारों ओर ना, इतना टाइम लगता है। नेक्स्ट देखिएगा, मुंडा पर, परंपरा में एक रिजगढ़ है, तो किस स्थल से संबंधित है? Rijgarh, Munda tradition is related to which place? Rohtasgarh, उसके बाद लिखा हुआ आपको बीजनगढ़, पालीगढ़ या फिर राजगीर। तो बताया जाए तो ऐसे देखने को मिला, मिलेगा जो रिजगढ़ है <laughs> मतलब मतलब आ, जो राजगीर था ना, तो उसके नाम से देखिए कंफ्यूज करने के लिए ऐसा राजगीर दे दिया है, रिजगढ़ है। रिजगढ़ आपको रोहतासगढ़ में देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? रोहतासगढ़ में देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। रिजगढ़ एक प्लेस है, ठीक है, मुंडा ट्रेडिशन से रिलेटेड एक प्लेस है, तो वह रोहतासगढ़ में पड़, पड़ता है। मुंडा जनजाति थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, भारत की जो है तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। ओके, संथाल, उसके बाद उरांव वगैरह आता है, उसके बाद मुंडा आता है। ओके, तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद हो वगैरह आता है जनजाति। तो ये सारा जो है तीसरी बड़ी जनजाति है। और इसका जो देखने को मिलेगा लैंग्वेज ग्रुप वगैरह ऑस्ट्रो एशियाटिक ग्रुप से निकलता है। मुंडारी भाषा इन लोग है ना, ऑस्ट्रो एशियाटिक ग्रुप से इन लोग बिलोंग करता है मुंडा, मुंडा लोग, ठीक है।
चलिए देखिए एक क्वेश्चन आपको बताता हूँ, जो मुंडारी पीपल लोग हैं, ठीक है, तो बोला जाता है कि लोग तिब्बत से आए थे ना, मुंडा लोग जो है ऐसे बोला जाता है कि लोग तिब्बत से आए थे। ओके, आप लोग का आइडिया होगा। और मैं बताया था कि जो उरांव जनजाति लोग है वो बोला जाता है कि दक्षिण भारत से आए थे। ओके, तो इसको याद रखिएगा, तिब्बत से आए थे मुंडा लोग, जो आंसर है क्वेश्चन का रोहतासगढ़ में। ओके, तो तिब्बत से आए थे। बाकी मुंडा को देखिएगा त्रिपुरा में, इनको त्रिपुरा में जो है से इनको मुंडा ही कहा जाता है, मतलब मुंडा लोग को मूरा कहा जाता है, त्रिपुरा में मुंडा लोग को मूरा कहा जाता है। और मध्य प्रदेश में जाइएगा ना तो इन लोग को मुडाज कहा जाता है, मुडाज, मुंडाज नहीं मुडाज, एन नहीं है इसमें, मुडाज। मुरा कहाँ कहा जाता है? त्रिपुरा में, त्रिपुरा में मुरा तो याद हो जाएगा, मुरा त्रिपुरा। अब मुडाज कहाँ कहा जाता है? एमपी में। तो ये सब देख लीजिएगा। ओके, यही सारा चीज़ है। ऑस्ट्रो एशियाटिक ग्रुप से बिलोंग करता है इनका लैंग्वेज। ओके, चलिए मुंडारी भाषा इन लोग बोलता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विच लिटरेचर लिखा हुआ है has published the Khortha compilation namely Meghdoot. बोला जा रहा है जो खोरठा संकलन का प्रकाशन मेघदूत नाम से किस रचनाकार ने किया? देखिए भुवनेश्वर दत्त शर्मा, उसके इनका व्याकुल एक नाम है, टाइटल लेते हैं ऐसे। ओके, उसके बाद नरेश प्रसाद सिंह जी हैं, फिर ए के झा है, फिर श्रीनिवास पानूरी। तो क्या आंसर होना चाहिए? तो देखिए ये क्वेश्चन है आपका, बुक डायरेक्ट याद रखिएगा, खोरठा कंपाइलेशन। ओके, तो खोरठा कंपाइलेशन देखने को मिलेगा आपको श्रीनिवास पानूरी, तो ये इस बुक के राइटर हैं। ओके, तो बहुत सारा बुक वगैरह आप लोग को देखने को मिलेगा। एक ओलान बाहा है, ये भी आप लोग को संथाली लैंग्वेज का देखने को मिलता है। तो ओलान बाहा जो देखने को मिलेगा वो जो आपका किसका है, वो जो है आपका जोबा मांझी का बुक है, तो इसको आप लोग याद रखते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो गया खोरठा। बाकी मेघदूत वगैरह से नाम से है, तो एक मेघदूत और रचना भी है आपका कालिदास का, पता है ना, मेघदूत। चलिए, तो श्रीनिवास पानूरी इस क्वेश्चन का आप लोग याद रख लीजिएगा, बुक एंड ऑथर से क्वेश्चन था। ठीक है, सारा क्वेश्चन अभी जेपीएससी का चल रहा है ना। क्वेश्चन सिक्स पे मूव करते हैं। Which of the following temples was built by the ruler Puranmal. एक पूरनमल जो है एक पर्सन है, ओके पूरनमल। अच्छा क्वेश्चन आप लोग बता सकते हैं झारखंड के गांधी किन्हें कहा जाता है? ये क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो झारखंड का आप लोग गांधी किन्हें कहते हैं? थोड़ा सर्च कीजिए जाकर बताइए कि झारखंड का गांधी किन्हें कहा जाता है। इस क्वेश्चन को देखते हैं, आपसे चर्चा किया जा रहा है कि जो पूरनमल पर्सन है वह किस टेम्पल का निर्माण करवाए थे? Jagannath temple at Ranchi, Shiva temple at Deoghar. जी हाँ, वह देवघर में स्थित जो शिव मंदिर है यानी कि बाबा बैद्यनाथ धाम की बात की जा रही है। उसके बाद पहाड़ी जो शिव टेम्पल है रांची में, पहाड़ी मंदिर नाम सुने होंगे, उसके बारे में बात किया जा रहा है, या फिर भद्रकाली टेम्पल इटखोरी चतरा में पड़ता है ना, तो उसके बारे में बात किया जा रहा है। तो कौन सा टेम्पल पूरनमल के द्वारा जो है निर्माण करवाया गया था? वह टेम्पल था आपका शिवा टेम्पल एट देवघर। देखिएगा शिवा टेम्पल एट देवघर जो है से पूरनमल के द्वारा निर्माण कराया गया था। देवघर का टेम्पल जो है से बाबा बैद्यनाथ धाम के नाम से पूरा वर्ल्ड फेमस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिएगा जो शिव के लिए जो अलग अलग भक्त होते हैं, मतलब पूरे विश्व में ना भक्त है।
तो बारह जो है ज्योतिर्लिंग में से है और पूरा इंडिया में देखिएगा इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन में कभी कभी आते हैं पास्ट में। बारह ज्योतिर्लिंग शिव का पूरा इंडिया में इक्यावन शक्तिपीठ, तो उसमें से एक देवघर भी आता है, तो उसमें इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है देवघर। यहाँ पे बाबा धाम है, झारखंड धाम से कंफ्यूज मत कीजिएगा ना, झारखंड धाम दूसरा जगह पे है। दस कहाँ पे झारखंड धाम है बताइए जरा क्वेश्चन, झारखंड धाम आपको कहाँ है, चलिए बताता हूँ। झारखंड धाम आप लोग देखने को मिलेगा गिरिडीह में ना, झारखंड धाम आपको गिरिडीह में देखने को मिलेगा, तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ पे बाबा धाम की बात की जा रही है जो कि आपको देवघर में देखने को मिलेगा। ओके, याद रख लीजिएगा। बाकी सारे ऑप्शन आपके लिए क्लियर यहाँ पे कर देता हूँ। तो यहाँ तो हो गया आपका, देख लीजिएगा सावन में मेला लगता है यहाँ पे, श्रावणी मेला शिव भगवान के लिए है। जगन्नाथ टेम्पल आप लोग देखने को मिलेगा जो रांची में है। ओके, जगन्नाथ टेम्पल आपको बताया था कि जगन्नाथ टेम्पल का संपत्ति जो है से अंग्रेज जो है अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में जब्त भी कर लिए थे, तो ये भी क्वेश्चन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, इसका निर्माण जो देखने को मिलेगा वह जो, जो जगन्नाथ टेम्पल रांची का है वह अनीनाथ शाहदेव के द्वारा कराया गया था। किसके द्वारा? अनीनाथ शाहदेव, इनके द्वारा से कराया गया था। 1691 में इस टेम्पल का निर्माण कराया गया था, इंपॉर्टेंट है। ओके, याद रख लीजिएगा। बाकी भद्रकाली टेम्पल देख लीजिएगा, इटखोरी वगैरह चतरा में यहाँ पड़ता है, इंपॉर्टेंट प्लेस है यहाँ पे ना, भद्रकाली टेम्पल इटखोरी का। ओके, तो I hope clear होगा। आंसर आपका हो गया Shiv temple Deoghar. Next question, question seven आता है, लिखा हुआ है अंडी और यहाँ पे अपोरतिप, जो अपोरतिपी है, अपोरतिपी form of marriage is related to which tribe. बोला जा रहा है कि दो तरह का देखिएगा, एक तरह का विवाह का एक तरह से प्रथा बोल सकते हैं, ठीक है। वह इस जो प्रथा जो है से प्रचलन है से किस जो है से आदिवासी समाज में समुदाय में देखने को मिलेगा, हो, पहाड़िया, मुंडा या फिर ओरांव। तो इस तरह का जो देखने को आप लोग को मिलता है अंडी और ओपोर तिपी टाइप का जो एक शादी का एक प्रचलन है वो आपको हो ट्राइब में देखने को मिलेगा। कहाँ मिलेगा? हो ट्राइब में देखने को मिलता है। ओके, याद रख लीजिएगा। ओके, तो यही सारा हो गया। बाकी मुंडा मान की शासन व्यवस्था होता है इन लोगों के लिए। ओके, हो जनजाति भारत की झारखंड की चौथी बड़ी जनजाति आपको हो देखने को मिलेगा। इन लोग का प्रथा देखिएगा, इन लोग का धार्मिक प्रधान होता है हो जनजाति का ना, हो जनजाति का धार्मिक प्रधान होता है, उन लोग उसको आप लोग दिवरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दिवरी बोलते हैं। धार्मिक प्रधान सबका, संथाल का हो चाहे किसी भी जनजाति का हो, धार्मिक प्रधान ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं ना, तो इसको याद रखिएगा। धार्मिक प्रधान अभी हम लोग Jharkhand जी के जब स्टडी करेंगे तो उसमें हम लोग देख लेंगे। तो धार्मिक प्रधान को दिवरी कहा जाता है। आंसर आपका हो गया हो ले, हो, ठीक है, हो ऐसे जनजाति का नाम भी है और लैंग्वेज भी है। टोटल झारखंड में बत्तीस जनजातियां हैं, जिसमें आठ जो है आपका जो है आदिम जनजाति के अंतर्गत आता है। आज आदिम जनजाति कौन होता है, आंसर मिल जाएगा, मुझे लगता है कि यही क्वेश्चन है वह। Who among the following is a primitive tribe, बोला जा रहा है कि कौन जो है ऐसे आपको Jharkhand की बात की जा रहा है, इसे एक आदिम जनजाति है, कंवर, कोरा, करमाली या फिर कोरवा। तो यहाँ से देखने को मिलेगा Jharkhand में टोटल जनजाति बत्तीस है, जिसमें आठ जनजातियां जो हैं से आपको देखने को मिलेगा आदिम जनजाति के अंतर्गत आते हैं, और आदिम जनजाति जो होता है से एक कोरवा है। तो इसका आंसर याद रख लीजिएगा, कोरवा जनजाति जो है से जेपीएससी में आया हुआ क्वेश्चन है। कोरवा जनजाति जो है से एक आदिम जनजाति के अंतर्गत आता है। आठों के आठों जो है जनजाति जो है आपको बता देता हूँ, देखिएगा बता चुका हूँ कि जितना भी बत्तीस जो Jharkhand में ट्राइब्स हैं, जिसमें से आपको आठ ट्राइब पीजीटी आते हैं, ठीक है, मतलब पीजीटी जो प्रिमिटल जो प्रिमिटिव जो है से ट्राइबल ग्रुप है, पीडीजी लिखना चाहिए था, पीटीजी। थोड़ा थोड़ा मुंह में लगता है मैं ब्लिस्टर हो रहा है गर्मी चलते, बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गया है, इसलिए थोड़ा सा साउंड लड़खड़ा रहा है, थोड़ा मैनेज कीजिएगा। तो उसमें से आठ जनजातियाँ जो है से क्या है, उसमें से आठ जनजाति जो है से आपको देखने को मिलेगा आदिम जनजाति है। वह कौन कौन है, सुपर इंपॉर्टेंट है। असुर भी है, बिरहोर भी है, बिरजिया भी है, कोरवा जो कि आपका आंसर था इस क्वेश्चन का। उसके बाद पहाड़िया देखने को मिलेगा जिसको कहीं कहीं बैगा का अपने नाम से जानते हैं। उसका सबर जनजाति देख लीजिएगा, माल पहाड़िया और सौरिया पहाड़िया, ये सारे जो है से टोटल आठ जनजाति जो है से आपको देखने को मिलेगा। सीधे गूगल बताया है इसको। आठ जनजाति जो है से आपको जो आदिम जनजाति में Jharkhand में देखने को मिलता है। तो इसको याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मैं आपसे डिस्कस किया था कि जो मैं हमको लगता है कि क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूँ भैया, जो आठों के आठों जो आदिम जनजाति है मैं डिस्कस कर चुका हूँ पास्ट में, और उसमें बताया था, उसमें मैं बताया था कि ये सब क्वेश्चन देखिए डायरेक्ट जो है से आपको ऑप्शन डाल के दे सकते हैं कि कौन है या कौन नहीं है। अब इस तरह से देखिए आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कोरवा जनजाति एक आदिम जनजाति नहीं है, तो कौन कौन आदिम जनजाति है सब देख लीजिए। क्वेश्चन नाइन आता है, Safahod movement is associated with which tribal community. तो बोला जा रहा है जो सफाहोड़ मूवमेंट आपको देखने को मिला था वह किस कम्युनिटी से है, मुंडा, हो, संथाल या फिर खड़िया। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका संथाल होगा। वही संथाल जनजाति जो Jharkhand में सबसे ज़्यादा है, यहाँ तक कि भारत में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। अब चौंतीस परसेंट आपको यहाँ देखने को मिलता है Jharkhand में, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो संथाल जनजाति यहाँ पे देखने को मिलता है, तो उसी से सफाहोड़ मूवमेंट है। सफाहोड़ का मतलब क्या होता है, जो सफाहोर या होड़ है, इस जो शब्द का अर्थ क्या होता है, अलग अलग शब्द पूछते हैं, जैसे बिरहोर वगैरह का अर्थ क्या हो जाता है, ओके, लाख जो शब्द है वो किससे निकला है, अलग अलग तरह से मैं डिस्कस कर चुका हूँ सारा, आप लोग रिवाइज करते रहिए। सफा होड़ का मतलब बताइए कि आखिर क्या होता है। आंसर इसका संथाल हो गया ना। चलिए, Jharkhand में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, संथाल, उसके बाद उरांव, उसके बाद उसके बाद मुंडा, उसके बाद हो, उसके बाद भूमिज वगैरह आता है सारा, ओके। तीसरा जनजाति देखने को मिलता है, तो संथाल सबसे ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा जो जनजाति है Jharkhand में वेस्ट सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ना, जनजाति में सबसे ज़्यादा वेस्ट सिंहभूम में पड़ता है। टेन देखते हैं, what is catharsis. Catharsis बोल, बोला जा रहा है क्या होता है, a bird in New Zealand, a wild animal, emotional release या a character in Greek drama. तो बोला जा रहा है कि जो कैथरेसिस है वह क्या होता है, न्यूजीलैंड का एक चिड़िया, चिड़िया तो की होता, कीवी होता है, आपको पता होगा।
अब देखिए कीवी ज़्यादा पॉपुलर है वहाँ पे। अब ऐसे क्वेश्चन आपको अगर न्यूज में होगा कोई चिड़िया वगैरह ज़्यादा तो ऐसे पूछे जाने की संभावना रहता है, लेकिन जो ज़्यादा न्यूज में है तो पूछे नहीं जाते हैं ऐसे ना, ऐसा नहीं हो सकता है। या फिर एक वाइल्ड एनिमल है या इमोशनल रिलीज। देखिए जो कैथार्सिस होता है एक तरह का इमोशनल रिलीज होता है। क्या होता है? इमोशनल रिलीज होता है, जिसमें लोगों का जो डर होता है या फिर दया की भावना वगैरह होता है उसको जो है से इरेज करने का या एक तरह से कह सकते हैं मिटाने का कोशिश किया जाता है, तो वह होता है आपका कैथार्सिस। तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं, एक तरह का इमोशनल रिलीज होता है। जेपीएससी में क्वेश्चन आया था तो इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं। एक वर्ड आपके लिए यूथेनेसिया है। तो यूथेनेसिया क्या होता है? जैसे कि कोई रोगी वगैरह होता है तो उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, कुछ ऐसा असाध्य रोग हो जाता है जो कि क्योर नहीं किया जा सकता है, तो उसके लिए वह क्या कर लेता है, यूथेनेसिया कर लेता है, यानी कि इच्छा मृत्यु जाहिर करता है कि अब हमको मृत्यु दे दो, ठीक है, तड़प से तड़प के मरने से क्या फ़ायदा है, इससे अच्छा तो मृत्यु को ही पा, पा लेना है, ठीक है, तो उसको इच्छा मृत्यु कहते हैं। तो एक वर्ड आता है यूथेनेसिया, तो इसको याद रख, रख सकते हैं। सेल्फ जो आप लोग डिसाइड कर लेते हैं कि हमको मृत्यु चाहिए तो उसको यूथेनेसिया का नाम दिया जाता है। Who among the following was not an official of Bhuihari Padha of Munda tribe in the earlier period. तो बोला जा रहा है कि प्रारंभिक काल में देखा जाए तो इनमें से कौन जो था सब मुंडा जनजाति के भूहरी पढ़ा के अधिकारी नहीं थे। तो कौन जो थे सो ऑफिशियल नहीं थे, भूहरी पढ़ा के अधिकारी नहीं थे, यही क्वेश्चन है। कुंवर देख लीजिएगा यहाँ पे, कुंवर है, लाल है, फिर काटो है या फिर पटमुंडा है। तो यहाँ से देखने को मिलेगा आपको पटमुंडा। तो जो पटमुंडा है यह जो है से भूहरी पढ़ा के अधिकारी नहीं होते थे। बाकी कुंवर, लाल, काटो और ये सब जो थे आपको देखने को मिलेगा, जो भूहरी पढ़ा थे उसको आप लोग बोलते हैं कि जो उसका अधिकारी नहीं था। बाकी सर तीनों के तीनों हैं, समझ चुके हैं। तो ये क्वेश्चन था आपका, ठीक है, भूहरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve, who was the, यह बोला जा रहा है कि sacerdotal and secular head of the Oraon village before the office of Mahato in the earliest earlier period. प्रारंभिक काल में महतो के कार्यभार से पहले उरांव ग्रामों का पुरोहित एवं लौकिक प्रधान कौन था? बोला जा रहा है कि प्रारंभिक काल में पुराना समय के बारे में बात किया जा रहा है कि महतो के कार्यभार से पहले, जब तक महतो नहीं आए थे उससे पहले जो उरांव का जो ग्राम था, ठीक है, ग्राम का पुरोहित एवं लौकिक प्रधान कौन होता थे? इनका नाम क्या था? पुजार, बैगा, इसके बाद गोरायत या कहीं गुड़ायत भी देखने को मिलेगा या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बैगा। क्या हो जाएगा इसका आंसर आपको बैगा हो जाएगा, जिसको कहीं कहीं पाहन के नाम से भी जानता है, एक पुजारी होता है ना। तो देख लीजिएगा उरांव जनजाति में जो पुजारी होता है उसको आप लोग बैगा के नाम से जानते हैं, पाहन भी कहा जाता है इनको। तो यही इसका क्वेश्चन था, बाकी पुजार गोड़ा तो इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो बैगा हो गया, ठीक है, ये आपको उरांव जनजाति से पूछा था आपसे क्वेश्चन, ठीक है। चलिए चलिए उरांव जनजाति आया है तो कुछ आपको इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूँ। उरांव जनजाति का एक विद्रोह हुआ था, आपको याद होगा 1914 में, अप्रैल 1914 में कौन सा विद्रोह हुआ था याद आ रहा है? सारा तो पढ़ा चुका हूँ, रिवाइज कीजिए भाई जाके लेक्चर। तो अप्रैल 1914 में यह स्टार्ट हुआ था आपका ताना भगत आंदोलन। क्या हुआ था? ताना भगत मूवमेंट हुआ था, ठीक है।
जो कि जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था। किसके नेतृत्व में? जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। तो ताना भगत के नेतृत्व में नहीं हुआ था, ताना भगत ऐसा नाम था उसका, ठीक है, जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था। और जो ये आंदोलन था वह उरांव जनजाति से ही था, तो इसको याद रखिएगा कि इनको कहीं कहीं नाम जतरा उरांव भी बोला जाता है, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the British officer who recognised Munda Manki system was. बोला जा रहा है कि जो मुंडा मानकी सिस्टम था उसको रिकॉग्नाइज किया गया था, ठीक है, तो वह कौन सा वह अंग्रेज था? थॉमसन, उसके बाद लिखा कैरलियल, ठीक है, कारलियल, उसके बाद क्लीवलैंड या फिर थॉमस विल्किंसन। थॉमस विल्किंसन इसका आंसर होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है। ओके, कितना मार्क्स आया अब तक? थर्टीन में से कितना मार्क्स आया? बारह मार्क्स आया, ग्यारह मार्क्स आया लगभग। देख लीजिएगा आप लोग, थोड़ा सा करते रहिए, मार्क्स जरूर लिखिएगा। जैसे मान लेते हैं थर्टीन आया तो थर्टीन में ट्वेंटी टू लिख दीजिएगा, जरूर लिखिए, आप लोग को फायदा देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसको कोशिश कीजिएगा इंक्रीज करें। तो थॉमस विल्किंसन एक पर्सन थे जो कि मुंडा मानकी जो सिस्टम था उसको जो है से मंजूरी दे दिए थे कि चलो भैया कुछ ऐसा सिस्टम होना चाहिए। तो यह था थॉमसन विल्किंसन पर्सन थे। थॉमसन विल्किंसन का कभी भी नाम आता है तो इनको याद रख लीजिएगा। थॉमसन विल्किंसन जो थे, एक विल्किंसन रूल अठारह सैंतीस का ना, तो इसको याद रख लीजिएगा, अठारह सैंतीस का विल्किंसन रूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिससे जुड़े हैं। बाकी एसपीटी और सीएनटी एक्ट तो आपको पता होगा, उन्नीस सौ आठ में सीएनटी एक्ट आया था, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट, और एसपीटी एक्ट आया था आपका नाइनटीन फोर्टी नाइन में, okay, Santhal Pargana tenancy act. Question fourteen आता है, which of the following languages, sorry languages होना चाहिए, which of the following languages has become extinct from the Adivasi tribe of Jharkhand. Extinct का मतलब होता है विलुप्त हो जाना। तो इनमें से कौन सा जो भाषा है झारखंड में आदिवासी भाषा या आदिवासी समुदाय की भाषा वह विलुप्त हो गया है? मुंडारी, कुड़ुक, खड़िया या फिर असुरी। इसका आंसर होगा आपका असुरी। तो असुरी जो भाषा है वह झारखंड के जो झारखंड से विलुप्त हो गया है। असुर जनजाति वगैरह देखे होंगे आप लोग, महाभारत वगैरह में आपको उल्लेख देखने को मिलेगा, तो उन्हीं का यह भाषा देखने को मिलता है असुरी। क्लियर, तो इसको याद रख सकते हैं। बाकी महाभारत में झारखंड को क्या कहते थे हम लोग? महाभारत में झारखंड को पुंडरीक देश कहा जाता था, दिग्विजय पर्व में ना, इसको याद रख लीजिएगा। बाकी अलग अलग नाम है, मुगल काल में इसको खुकरा कहा जाता था, तो आप लोग को वैदिक काल वगैरह में किकट प्रदेश वगैरह इसको कहा गया है ना, तो इसको आप लोग याद रख सकते हैं कुछ कुछ चीज़। चलिए, तो असुरी जनजाति हो गया ना। चलिए एक चीज़ याद रख लीजिए, संथाली भाषा है, संथाली भाषा आप लोग को पता है ना, संथाली भाषा वो बाईसवां जो बाईस भाषा है एट शेड्यूल में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बाईस भाषा है, उसमें संथाली भाषा है। ओके, लास्ट टाइम ऐड किया गया था बोडो, डोगरी, संथाली, संथाली और मैथिली वगैरह, आपको आइडिया होगा। बोडो आसाम में है और, और डोगरी जम्मू कश्मीर का है। क्वेश्चन लेटेस्ट है तो पूछ सकते हैं आपको स्टैटिक पोर्शन में। Among the following freedom fighters of Jharkhand who was the first martyr. Martyr मतलब बोला जाता है कि जो शहीद, प्रथम शहीद होने का गौरव किन्हें प्राप्त है, कौन वो पर्सन थे? बिरसा मुंडा, उसके बाद तेलंगा खड़िया, तिलका मांझी या फिर सिद्धू और कान्हो। तो देखने को मिलेगा इसका आंसर आपको तिलका मांझी ना, तिलका मांझी विद्रोह आप लोग को बताया था, तिलका मांझी फर्स्ट पर्सन थे। सत्रह सौ चौरासी में तिलका मांझी विद्रोह हुआ था अंग्रेजों के खिलाफ, तो आइडिया होगा आपको। तो यह जो है से शहीद होने वाले प्रथम जो थे से झारखंडी थे। ओके, तो आदि एक तरह से बोल सकते हैं स्वतंत्रता सेनानी थे झारखंड में। ओके, तो ये था तिलका मांझी। बाकी सिंधु कान्हू कान्हू जो मुर्मू थे आपका सिंधु कान्हू विद्रोह से था, आपको आइडिया होगा, ठीक है। ये इसमें देख लीजिएगा अठारह सौ पचपन से छप्पन तक विद्रोह चला था ना, ठीक है। और बिरसा मुंडा का तो आपको पता होगा अठारह सौ निन्यानवे वगैरह में और पंचानवे में भी चला था, पंचानवे में भी और निन्यानवे से उन्नीस सौ तक के बीच में भी चला था। आंसर हो गया तिलका मांझी। तो बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, याद रखिएगा। तिलका मांझी विद्रोह जो है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था, तो प्रथम शहीद होने वाले जो है से स्वतंत्रता सेनानी थे, तो याद रख सकते हैं इनको तिलका मांझी। तिलका मांझी विद्रोह सत्रह सौ चौरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फ्रीडम फाइटर्स पोटो सरदार वाज। बोला जा रहा है कि जो स्वतंत्रता सेनानी पोटो सरदार थे वह किस जनजाति से बिलोंग करते थे, इनडायरेक्टली आपसे पूछ रहा पूछ रहा है। उरांव, गोंड, मुंडा या फिर नागवंशी। तो जो देखने को मिलेगा वह मुंडा जनजाति से बिलोंग करते थे। ओके, किससे? मुंडा जनजाति से बिलोंग करते थे पोटो सरदार। तो इनके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, पर्सन रिलेटेड एक क्वेश्चन था। ओके, तो मुंडा जनजाति से बिलोंग करते थे। नेक्स्ट है hill assembly plan was set up for the development of Adivasi by. बोला जा रहा है कि जो आदिवासी के लिए देखने को मिला था हिल असेंबली प्लान जो है से सेटअप किया गया था आदिवासी समुदाय को डेवलपमेंट के लिए, उनके विकास के लिए, उत्थान के लिए, ठीक है, अपलिफ्टमेंट के लिए। तो वह किनके द्वारा किया गया था? थॉमस विल्किंसन, उसके बाद क्लीवलैंड है, लॉर्ड विलियम बेंटिक है या फिर लॉर्ड मैकाले है। तो बताइए क्या होना चाहिए। तो वह देखने को मिलेगा ये आंसर क्लीवलैंड ना। क्लीवलैंड जो है से जो पर्सन देखने को मिलेंगे वह जो है से हिल असेंबली प्लान लाए थे। और ये आज आपको राजमहल हिल रीजन है ना, राजमहल हिल वाला जो कि आपको पता होगा ब्लैक सॉइल वगैरह काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है, साहेबगंज डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो उधर जो है से आपको इसको लागू किया गया था हिल असेंबली प्लान को, तो इसको याद रख सकते हैं। थॉमस विल्किंसन के बारे में तो बता दिया, अठारह सैंतीस इनका रूल्स है इंपॉर्टेंट। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे आपको इंपॉर्टेंट है सती प्रथा के एबोल्यूशन के लिए। और लॉर्ड मैकाले जो थे से जो है से भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जो है से लाए थे लॉर्ड मैकाले, आपको याद होगा ना। चलिए ये सब कुछ कुछ याद रख सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन एटीन देखते हैं, the commonest form of the marriage among Santhal. बोला जा रहा है कि जो संथाल जनजाति है उसमें जो सबसे कॉमन सामान्य रूप से जो विवाह का जो प्रचलन है वह कौन सा है? इतुत, सांगा, नीरबोलोक या फिर बुपला, क्या होना चाहिए? तो इसको याद रखते हैं संथाल के बारे में। बुपला जो है से बहुत ही कॉमन टाइप का जो है विवाह का तरीका होता है। ओके, संथाल जनजाति, ठीक है। और संथाल जनजाति का जो शासन व्यवस्था होता है उसको क्या बोलते हैं आप लोग? बोलते हैं मांझी शासन व्यवस्था बोलते हैं ना, मांझी, ठीक है। तो याद रखिएगा गाँव का हेड जो होता है सब मांझी होता है। बाकी अलग अलग चीज़ अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं जल्द ही, टेंशन ना लें। तो संथाल जनजाति से बिलोंग करता है। तो यह बुपला जो है से एक सामान्य रूप से जो है एक विवाह का तरीका है। ओके, चलिए इसको याद रख सकते हैं आप लोग।
क्वेश्चन 19 देखते हैं, the first collection of the Santhali short story was. बोला जा रहा है कि जो संथाली भाषा में देखने को मिलेगा जो प्रथम छोटी कहानी का संग्रह कौन सा था, यानी कि लघु कहानी संग्रह कौन सा था, आपको बताना है। यहाँ पे है हैंड मावक आटो, उसके बाद कुकमू, महिला चेचेत दाई या फिर समीर, कौन होना चाहिए? प्रथम कहानी संग्रह संथाली भाषा को बोला जा रहा है आपसे, तो बताइए। तो ये देखने को मिलेगा आपको कुकमू ना, तो याद रखिएगा डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। कुकमू जो है आपको संथाली भाषा का प्रथम जो है से कहानी संग्रह देखने को मिलता है। इसका राइटर कौन है? इसके राइटर देखने को मिलेगा बाल, जो बाल किशोर साहू है ना, बाल किशोर साहू इसके राइटर हैं। तो इसको मैं पीडीएफ लोग डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से ना, वहाँ पे दे दूंगा, इसका नाम लिख दूंगा यहाँ पे, ओके। बाकी जो हैंड मावक ऑटो देख रहे हैं या जो संथाली भाषा का जो है प्रथम जो है से नोवेल है, तो इसको याद रखते हैं, उपन्यास यही है, है कि नहीं कुछ जी। हैंड मावक ऑटो जो है से प्रथम जो है से नोवेल है, उपन्यास है संथाली भाषा का, ठीक है। Published in Roman script by R Cartier, तो इसको याद रखिएगा 1946 में इसको किया गया था, ठीक है। और महिला चेचेत जो दाई जो है से सेकंड नोवेल था, ठीक है। और ये जो संथाली इसको ऑथर कौन थे? ननकू सोरेन इसको ऑथर किए हैं। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों याद रख लीजिएगा, ठीक है। महिला चेचेत दाई ननकू सोरेन, ये था सेकेंड नोवेल, ठीक है, ओके हो गया। अब बाकी संथाली भाषा का जो स्क्रिप्ट है वो ओल चिकी है, <laughs> बताना ही भूल गया। संथाली भाषा का लिपि ओल चिकी है। ओल चिकी को डेवलप किए थे आपका रघुनाथ मुर्मू, जो कि आपको गुरु गोमके के नाम से फेमस है ना, गुरु गोमके। नेक्स्ट क्वेश्चन है द ऑथर ऑफ गायब होता हुआ देश। एक बुक है आपको देखने को मिलेगा गायब होता हुआ देश, तो बताना है लेखक कौन है, निर्मला पुटुल या फिर रजत वर्मा या फिर श्रवण कुमार गोस्वामी या फिर रेनेंद्र। इसका आंसर क्या होना चाहिए? तो इसका आंसर आपको देखने को मिलेगा रेनेंद्र। रेनेंद्र जो है से गायब होते हुए, गायब होता हुआ देश के राइटर हैं, ठीक है। एक और बुक है इनका, थोड़े स्त्री होना चाहता हूँ, थोड़ा स्त्री होना चाहता हूँ, इस तरह सा एक बुक भी है इनका, थोड़ा स्त्री होना चाहता हूँ, एक बुक ये भी है ना। चलिए इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, कुछ एक दो क्वेश्चन कंप्यूटर का डाल दिया है, दिया हूँ आज, अटेम्प्ट कीजिए इसको भी। A software design to store, retrieve, define and manage data is called. एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि डेटा को क्या कर सकता है, आपको स्टोर कर सकता है, पुनः प्राप्त कर सकता है, परिभाषित कर सकता है और उसको प्रबंधित कर सकता है, मैनेज कर सकता है, उसको क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं, कंपाइलर बोलते हैं, डीबीएमएस बोलते हैं या फिर असेंबलर बोलते हैं। तो देखिए एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो डेटा को प्राप्त करके डिफाइन करता है, मैनेज करता है, सारा काम एक डेटा मैनेजमेंट सिस्टम का होता है ना। तो डीबीएमएस का फुल फॉर्म ही होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसका फुल फॉर्म भी याद रख लीजिएगा, तो यह डीबीएमएस हो जाएगा, ओके, इसको याद रख सकते हैं।
बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम क्या बताया था, ऑपरेटिंग सिस्टम नाम ही सिस्टम है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है। लाइन्यूक्स, उनुक्स, यूनिक्स, उबंटू वगैरह सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर जो प्लेटफॉर्म है जो कि किसी भी फंक मतलब कंप्यूटर प्रोग्राम को रन करने के लिए, यहाँ तक कंप्यूटर को रन करने के लिए भी जैसे प्लेटफॉर्म यही प्रोवाइड कराता है, इसके बिना कुछ नहीं चलेगा। ओके, और कंपाइलर और असेंबलर आप लोग को पता होगा, बता देता हूँ यहाँ पे। असेंबलर क्या होता है, एक असेंबली लैंग्वेज को, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, यानी कि हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज कन्वर्ट करता है। कंपाइलर क्या करता है, ये हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन कंपाइलर एक करता क्या है कि एक बार में सारा इंस्ट्रक्शन को इनपुट ले लेता है, और जो कंपाइलर के साथ क्या आता है, एक इंटरप्रेटर आता है ना, इंटरप्रेटर, वो एक बार में एक ही इंस्ट्रक्शन को लेता है और उसको लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। लो लेवल लैंग्वेज को आप लोग मशीन लैंग्वेज बोलते हैं, इसको ट्रांसलेट करने की आवश्यकता नहीं होती है, जो कि असेंबलर करता है। ठीक है, चलिए अब ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं ना, कंपाइलर, असेंबलर, ये सब आएंगे कभी पूछ दें आपसे, असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर वगैरह सारा सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है, तो इसको याद रख सकते हैं आपको आप लोग। ऑपरेटिंग सिस्टम इस सिस्टम ही सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है। बार बता चाहूँ, ऑपरेटिंग सिस्टम आपका सिलेबस में मेंशन है। ठीक है, कुछ कुछ ऑपरे जो पॉपुलर डीबीएमएस है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, उसको आप लोग याद रख सकते हैं, जैसे कि माई एसक्यूएल है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस वगैरह देखने को मिलता है, ओरेकल वगैरह है, उसके बाद लिब्रे ऑफिस बेस है, फिर माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर है। ये सब कुछ कुछ डीबीएमएस वगैरह सिस्टम आप लोग देखने को मिलता है, तो इसको याद रख सकते हैं। जो चार्ल्स बेचमैन थे, जो फर्स्ट डीबीएमएस सिस्टम को डिजाइन किए थे, जो कि सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। ठीक है, बाकी सारा यहाँ पे स्टडी वगैरह कर लीजिएगा थोड़ा सा पॉज करके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following shortcut key is use to insert hyperlink in MS Excel. बोला जा रहा है कि अगर हाइपरलिंक आपको ऐड करना है, क्या करना है, हाइपरलिंक अगर ऐड करना है तो इसमें कौन सा शॉर्टकट की का आप लोग यूज कीजिएगा, control plus K, control plus V, control plus H या कंट्रोल प्लस जो है से भी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हाइपरलिंक ऐड करने के लिए हम लोग जो हैं यूज करते हैं कंट्रोल प्लस के का ना, एच लिखा हुआ एच से हाइपरलिंक नहीं होगा, कंट्रोल प्लस के यूज करते हैं। I think ये आपके लिए नया होगा, तो कंट्रोल प्लस के जो होगा याद रख लीजिएगा हाइपरलिंक को ऐड करने के लिए यूज होता है। अब हाइपरलिंक क्या होता है, टेंशन मत लीजिए, बताता हूँ, पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। हाइपरलिंक कुछ ऐसा होता है, कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह कोई लिख रहे हैं तो कोई वेबसाइट का अगर यूआरएल वगैरह डालना होता है तो हम लोग इसको डस्ट नाम टाइप किया जाए या हाइपरलिंक बन जाएगा। ओके, तो यह होता है, तो कंट्रोल प्लस के वगैरह करके हम लोग इसको बना सकते हैं। ओके, देख लीजिएगा इसको ऐसे बनता है। हाइपरलिंक के क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सा चीज़ जो है हाइपरलिंक किस किस फॉर्म में हो सकता है। क्वेश्चन इस पर कंप्यूटर का बन चुका है पास्ट में। तो हाइपरलिंक जो हो सकता है कोई टेक्स्ट हो सकता है, जैसे कि टेक्स्ट ये सब देख सकते हैं, कोई इमेज हो सकता है, कोई यूआरएल हो सकता है, ठीक है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर जो कि एक वेबसाइट का एड्रेस वगैरह होता है, या फिर कंट्रोल्स भी हो सकता है। कंट्रोल्स में क्या आता है, जैसे कि कोई बटन वगैरह है, जैसे कि सब आ सकता है, कोई बटन वगैरह कोई तरह का सिंबल वगैरह दे दे तो उस तरह में आता है कंट्रोल्स वगैरह। तो इस तरह के हाइपर लिंक हो सकते हैं। तो कभी क्वेश्चन आए कि इनमें से कौन सा जो है से जो चीज़ है, थिंग है, वो हाइपर लिंक के लिए यूज हो सकता है, तो आप लोग समझ चुके होंगे। तो यही था कुछ कुछ ट्वेंटी टू क्वेश्चन था आज। ट्वेंटी टू में से आज कितना मार्क्स आप लोग का आया, ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी टू आ गया, तो लिख दीजिए यहाँ पे नीचे। तो चलिए जरूर पार्टिसिपेट कीजिए कीजिए। यहाँ तक आते हैं तो जेज जरूर लिखा करें, जेज के साथ अपना स्कोर जरूर लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वंदे भारतम।